हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों के लिए न्यू टॉपिक लेके आया हूँ O H T overhead tank bottom dome का steel binding work चल रहा है यहाँ पे। मैं आज आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि steel binding work bottom dome का कैसे होता है, as per site हम steel binding work कैसे करते हैं, कैसे मेजरमेंट लेते हैं, उसका cutting length kaise निकालते हैं, पूरा मैं स्टेप बाय स्टेप डिटेल से बताने वाला हूँ कि पूरा वीडियो को आप लास्ट तक देखिए तभी आपको क्लियर समझ में आएगा। मैं पूरा ऊपर चढ़ के मैं आपको पूरा एक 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 स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे binding होता है, कैसे binding किया हुआ है, ठीक है, पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चलिए मैं वीडियो को आगे मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप समझाता हूँ ऊपर ले चल के। हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे मैं O H T overhead tank के ऊपर जब चढ़ चुका हूं। मैं आपको पूरा ये डिटेल से दिखा देता हूं। ये हमारा 800 KL का O H T overhead tank है जो हमारा bottom dome का steel binding complete हो चुका है। मैं आज आपको यही समझाने वाला हूं कि इसका steel binding work हमने कैसे किया है, इसका स्पेसिंग क्या है, इसका cutting length kaise निकाला है, पूरा मैं इस डिटेल से मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो आप वीडियो में पूरा लास्ट तक देखिए तभी आपको क्लियर समझ में आएगा। अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मैं आपको पूरा डिटेल वाइज मैं आज पूरा क्लियर से समझाता हूं कि कैसे हम steel binding work का हमने काम किया है। जैसे कि फ्रेंड्स देख पा रहे होंगे ये हमारा bottom dome है जो steel पूरा इसका binding हो चुका है। यहाँ पे पूरा वर्कर जो है इसमें जो का अपना fitter है वो अपना पूरा steel इसको as per drawing के हिसाब से पूरी binding कर रहा है। यहाँ पे जैसे कि आप लोगों को दिख पा रहा होगा यहाँ पे मेजरमेंट कर रहा है कि हमारा बीम से जो हमारा फर्स्ट जो steel जाएगा वो कितना cutting length रहेगा, वो आपको पूरा यहाँ पे एक एक steel को चेक कर रहा है, ठीक है। जो यहाँ पे जो अपना fitter है वो पूरा steel को binding करता है, जो बारबेंडर जो अपना steel cutting वाला है पूरा मापी ले लेगा आपको कि हमारा ये जो बीम है, बीम से हमारा 50 एम कवर छोड़ के हमारा सेंटर तक फर्स्ट जो सरिया है वो कितने या cutting length रहेगा। तो मैं आपको पूरा ड्राइंग में आपको दिखा देता हूँ कि पहले ड्राइंग समझा देता हूँ कैसे यहाँ पर steel का क्या स्पेसिंग है, कितने का डाया का steel है, वो मैं आपको डिटेल दिखाता हूँ, उसके बाद आपको क्लियर समझ में आ पाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैं आपको ड्राइंग पर ले चलता हूँ। जैसे कि फ्रेंड्स ये देख पा रहे होगे हमारा ये आरसी ड्राइंग है, 800 KL का ये हमारा ये सर है, इसमें आपको दिख पा रहा होगा ये टॉप में हमारा जो, जो मेन बार है यहाँ पे, ठीक, यहाँ पर आपको पूरा इसका सेक्शन कटा हुआ है, वो मैं आपको क्लियर से दिखाता हूँ। ये हमारा दिख रहा होगा हमारा ये bottom dome का है आपका, ठीक है, ये bottom dome का है। इसका जो मेन steel बार है वो हमारा सेंटर से यहाँ से आपका ये बीम में जा रहा है, फिर एक, एक साइड टॉप जाल भी है और बॉटम जाल भी है, दोनों है, ठीक है। आप यहाँ पे ध्यान से देख सकते हैं, मैं आपको एक क्लियर दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए आप, ये ऊपर में आपका नौ, दस और ग्यारह है, ठीक। नीचे में आपका है बारह, तेरह और चौदह, बारह नंबर है ये अपना बारह, तेरह, चौदह, ठीक। तो क्लियर है, बारह अपना नौ, दस, ग्यारह है, वो हमारा यहाँ से सेंटर में एक सेंटर ले लेना है, पहले सेंटर निकालना है, ठीक है। वो ध्यान रखिएगा, आपको पहले यहाँ पे सेंटर निकालना होगा। इस डोम है, डोम का आपको सेंटर निकाल लेना है, ठीक। ये जब डोम का हम सेंटर निकाल लेंगे, यहाँ पे हमारा सेंटर है, ठीक। ये हमारा यहाँ पे देखिए पेंट से मारा हुआ है, डोम का हमारा सेंटर है। सेंटर लेने के बाद आपको यहाँ से ग्यारह सौ का एक सर्कल मारा हुआ आपको दिखेगा। यहाँ पर ध्यान से देखिए, ग्यारह सौ का एक सर्कल मारा हुआ आपको यहाँ पे ग्यारह सौ का सर्कल मारा। उसके बाद यहाँ से बाईस सौ का एक सर्कल आपको मार लेना है, ठीक। तो मेन जो हमारा steel जो अपना नौ नंबर जो steel था वो हमारा यहाँ से सेंटर से चालू होगा, ठीक। क्लियर, सेंटर से चालू होगा और हमारा बीम में जाएगा। तो आपको सेंटर में टेप पकड़ना है और बीम तक आपको बीम में पचास एम उधर से कवर छोड़ के वहाँ से लेके यहाँ तक का आपको मेजरमेंट कर लेना है। और आपको जो ड्राइंग में एल दिया है तीन सौ का, तो आपको तीन सौ एल पकड़ लेना है, क्लियर। वैसे ही आपको वहाँ से बाईस अपना ग्यारह सौ ग्यारह सौ सेंटर से लेके आपको एक सर्कल मारा हुआ आपको दिखेगा यहाँ पे। आप ग्यारह सौ का एक सर्कल मार ले, फिर उसके बाद जो अपना नेक्स्ट जो द, दस नंबर सरिया है वो हमारा यही सर्कल से ही आपको लेके जाना है। दस नंबर जो steel है यहीं से आपको बीम में जाएगा। वैसे ही बाईस सौ का एक सर्कल घुमा हुआ आपको दिख रहा है, ठीक है। तो बाईस सौ का जो सर्कल है यहाँ से हमारा फिर एक steel जो जाएगा ग्यारह नंबर वो हमारा बीम में जाएगा। उधर से पचास एमएम आपको कवर काट के आप दो तीन सौ का एल मार दिया, फिर वहाँ से हम पूरा यहाँ तक का, वहाँ से वहाँ से लेके यहाँ तक का, जैसे ये टेप आपको आपको दिखाओ, जैसे कि हमारा जो फर्स्ट जो steel यहाँ से नौ नंबर जो चालू हो रहा था वो यहाँ से आपको यहाँ तक आपको टेप से मापी करके भी एज पर site पे आप काट सकते हैं, ठीक। उसके बाद ऐसे ही आपका यहाँ से जो एक steel जो अपना दस नंबर चालू हो रहा है, ये सर्कल से आप वहाँ तक काट सकते हैं। उसके बाद बाईस से आप काट सकते हैं। वैसे ही जैसे ही बॉटम में जाल है वैसे ही सेम टू सेम आपको टॉप में मिलेगा, ठीक है। उसका हम एक आपको डायग्राम बना रखे हैं, वहाँ पे मैं आपको समझा देता हूँ क्लियर से। जैसे कि ये दिख पा रहा होगा, हमने एक डायग्राम बनाया है, ठीक है। ये हमारा जो मेन जो steel बार है, यहाँ सेंटर से देखिएगा, सेंटर से यहाँ तक ये बीम में आपको आएगा, ठीक। क्लियर फ्रेंड्स, यहाँ पे सेंटर से बीम में आएगा, ठीक। वैसे ही आपको फिर जो हमारा ये ग्यारह सौ का एक सर्कल है, ठीक, ग्यारह सौ का जो सर्कल है वहाँ से एक फिर बीम में घुस रहा है, फिर उसके बाद बाईस सौ का एक सर्कल है, मानिए ग्यारह सौ हमारा रेडियस का लेना है आपको, ठीक। फिर यहाँ से आपका बाईस सौ का एक रेडियस लेना है, फिर बाईस सौ से आपका एक steel यहाँ आया हुआ है, चौदह नंबर, चौदह नंबर यहाँ बीम में घुस रहा है, फिर यहाँ से भी आपको दिख रहा है चौदह नंबर, ये चौदह नंबर ये भी बीम में घुस रहा है। ये जो हमारा यहाँ से गया है ऊपर वो आपका बारह नंबर है, यहीं से बार मार्क है ये सब, ठीक है। तो ग्यारह सौ का एक सर्कल लेना है, फिर बाईस सौ का लेना है। हमारा जो मेन steel है वो यहाँ से यहाँ तक आया, फिर उसके बाद जो ग्यारह सौ है वहाँ से यहाँ आया, फिर उसके बाद बाईस सौ का एक सर्कल लिए, फिर वहाँ से लेके बाईस सौ वाला फिर आपका बीम में गुजरा। तो बीम में आपको बाहर साइड से पचास का कवर लेके फिर आपको एल मारना है, फिर वहाँ से टेप से मेजरमेंट कर लेना है एच पर डो अपना जो bottom dome है उसके ऊपर जो cutting length आपका कितना आ रहा है। ऐसे ही आपको पूरा steel पर आप binding कर सकते हैं किसी भी bottom dome का। तो आशा करता हूँ आप ज़रूर इस वीडियो में कुछ ना कुछ आप लोगों ने सीखा होगा, ठीक है। तो आप लोग कुछ ना कुछ सीखा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you watching my video.